सार्वजनिक जगह पर बकरे का कटाई न हो।
नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news. मैं हूं आपके साथ रितेश शर्मा। केंद्रीय मंत्री और बीजेपी के फायर ब्रांड नेता Giriraj Singh ने शांति और सामाजिक सद्भाव बनाए रखने के लिए बकरीद पर बेगूसराय में सार्वजनिक बकरा वध पर प्रतिबंध लगाने की वकालत की है। इसके साथ ही नीट परीक्षा में विपक्ष के आरोप पर उन्होंने कहा है कि शिक्षा मंत्री ने उसका जवाब दिया है और कहीं कोई गड़बड़ी नहीं हुई है। इसके साथ ही गिरिराज ने अपने मंत्रालय के बारे में भी विस्तार से चर्चा की है। दरअसल बेगूसराय में केंद्रीय मंत्री Giriraj Singh ने बकरीद को लेकर एक बार फिर जिला प्रशासन से खुले में बकरे काटने पर रोक लगाने की मांग की। केंद्रीय मंत्री बनने के बाद Giriraj Singh पहली बार बेगूसराय पहुंचे। इस दौरान पत्रकारों से बात करते हुए उन्होंने कहा कि बेगूसराय सहित देश के तमाम प्रशासन से एसपी डीएम से आग्रह करूंगा कि बकरीद पर सामाजिक सौहार्द बना रहे, सार्वजनिक जगह पर बकरे की कटाई ना हो जिससे आपसी द्वेष ना फैले। पहले ये काम प्रशासन को करना है क्योंकि सामाजिक सौहार्द की सबसे बड़ी चीज़ है। आप भी सुनिए क्या कुछ कह रहे हैं Giriraj Singh.
मैं बेगूसराय सहित देश के तमाम एडमिनिस्ट्रेशन से, जिला के एसपी डीएम से आग्रह करूंगा कि सामाजिक सौहार्द बना रहे, सार्वजनिक जगह पर बकरे का कटाई न हो जिससे आपसी द्वेष फैले। ये काम प्रशासन को करना है।
तो आपको बता दें कि धर्मेंद्र प्रधान ने विद्यार्थियों के हित में फैसला लिया, ऐसा Giriraj Singh का कहना है। नीट परीक्षा को लेकर विपक्ष के आरोप पर भी Giriraj Singh ने कहा कि देश के शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने विद्यार्थियों के प्रतिनिधि और अभिभावकों के प्रतिनिधि सबसे बात की है। सौहार्दपूर्ण वार्ता हुई। जो 1500 बच्चे हैं उन बच्चों के ऊपर निर्णय लिया है, देश को बता दिया है, उन छात्रों के अनुरूप ही निर्णय लिया गया है। मुझे उम्मीद है धर्मेंद्र प्रधान बड़ी ही गंभीरता से काम कर रहे हैं। इसके साथ ही Giriraj Singh ने कपड़ा मंत्रालय संभालने के बाद उसके कामकाजों की चर्चा करते हुए भी कहा है कि एग्रीकल्चर के बाद टेक्सटाइल सबसे बड़ा रोजगार देने वाला सेक्टर है। इसमें किसान का कॉटन है, यार्न है, टेक्सटाइल है, होजियरी है, हैंडलूम और हैंडीक्राफ्ट है। ये एक रोजगार देने वाला बड़ा सेक्टर है। हमारा लक्ष्य है कि साढ़े चार करोड़ के वर्क फोर्स को 2024-25 के फाइनेंशियल ईयर में 5 करोड़ तक यानी 50 लाख एडिशनल वर्क फोर्स कैसे जोड़ें, इसके लिए कार्य रूप बना रहे हैं। Giriraj Singh ने आगे कहा है कि देश में ये एक सर्वाधिक एक्सपोर्ट वाला विभाग है। bihar में कल ही विभाग के मंत्री और सचिव के साथ हमने बैठक की है। आज सभी अधिकारी बेगूसराय आए हैं। कल हम लोगों ने रोड मैप बनाया है कि bihar में क्या-क्या करना है। मुजफ्फरपुर को टेक्सटाइल हब के रूप में विकसित करने की पूरी योजना है। बेगूसराय में भी नया इंडस्ट्रियल एस्टेट में केवल नब्बे हज़ार स्क्वायर फीट में प्लग एंड प्ले मोड में बन रहा है। यहाँ रेडीमेड गारमेंट में रोजगार के बड़े अवसर हैं। आजीविका की महिलाएं इसमें बढ़ चढ़कर भागीदारी ले सकती हैं। आपको बता दें कि Giriraj Singh ने सब कुछ बयान दिया है, लेकिन जिस तरीके से हिंदू मुस्लिम के सौहार्द वाले पे बयान दिया है कि खुले में बकरीद के अवसर पर बकरों की बलि न दी जाए, काटी न जाए, इसको लेकर के DM SP सभी से उन्होंने आग्रह किया है। बेगूसराय में Giriraj Singh ने ऐसा बयान दिया है। आपको बता दें कि Giriraj Singh अक्सर अपने बयानों को लेकर चर्चा में रहते हैं। हिंदू और मुसलमान पर जो है वो हमेशा बयान देते रहते हैं और देश के खिलाफ जो लोग बोलते हैं उनको हिदायत देते हैं कि पाकिस्तान चले जाओ, वहाँ ज़्यादा बेहतर माहौल मिलेगा। तो ये सब कुछ Giriraj Singh कहते रहते हैं, इसलिए उन्हें फायर ब्रांड नेता कहा जाता है बीजेपी का। और अब वो केंद्रीय मंत्री बन गए हैं, यानी कपड़ा मंत्रालय उन्हें दिया गया है। तो टेक्सटाइल में वो क्या कुछ कर पाते हैं bihar के लिए, ये भी देखने वाली बात है। लेकिन फिलहाल जो है बकरीद को लेकर के उन्होंने ये बयान दिया है। तो इस खबर में बस इतना ही है। darsh news के साथ बने रहें और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें। धन्यवाद।